गुड मॉर्निंग एवरीवन, आपके सामने स्क्रीन पे है सुप्रीम कोर्ट के दो लैंडमार्क केसेस जिनके जजमेंट जो है एक ही जैसे हैं। पहला तो है Peoples Union For Democratic Rights, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि ये जो भवन निर्माण के कार्य होते हैं उसमें चौदह साल के बच्चों को नियोजित नहीं किया जा सकता क्योंकि ये भी जोखिम से भरे हुए होते हैं। दूसरा आता है M C Mehta versus Union of India. इसमें भी सुप्रीम कोर्ट ने यही कहा था कि चौदह साल से कम आयु के जो बच्चे होते हैं उनको किसी भी कारखाने में, खान में या कोई ऐसी जगह जहाँ पे उनकी जान को जोखिम पैदा हो सकता है वहाँ पे नियोजित नहीं किया जा सकता। और न्यायालय ने बालकों के कल्याण के लिए बनाए गए विभिन्न विधियों के क्रियान्वयन के लिए सरकार को बहुत सारे दिशा निर्देश भी जारी किए थे।